नमस्कारह इसनातको तर पाठ्यक्रमस्य अध्यतनिय कक्षायाम हवताम समेशाम अपे जोतिशानुरागयनाम दर्शकानाम चाहार्दम् स्वागतम् मया विधियते अध्य जोतिश गनितस्य प्रथम पत्रस्य ग्रहलागवं इत्याख्यस्य करण ग्रंथस्य अष्टादशतमोयं पाठह निर्धारितह वर्तते कक्षायामस्यं यस्य नाम वर्तते उदयमान साधनं भोमित्राणी अत्र नामनईव परिज्यायते यत उदयमान साधनं नाम उदयस्य यन मानम भवती तदेव उदयमानं तथाच तस्य साधनं कथम कर्तव्यं कित्येतत सर्वं एव पाठेस्मिन निर्धारितम वर्तते तत्र अस्य पाठस्य अध्यायनात प्रागेव यानि उद्धेश्यान निर्धारिता निसंती किमर्थम अस्य पाठस्य रचना जाता तत्र अस्य निर्मान मूले कानिचन उद्धेश्यानिसंती यानि एव आधारिकृत्य आचारेण अस्य पाठस्य निर्मानम कृतम तथा इत्ये तेशाम समेशाम अवि पदार्थानाम जिग्यासानाम चा शांत्यर्थम तत्र यानि उद्देश्यानि वर्णिता निसंती तेशाम उद्देश्यानाम ज्यानम तु अनिवार्यमे वो बर्थते। अर्थात उदय मानस्य किम गणितिय विधानम वर्तते का गणितिय प्रक्रिया शास्त्रे विभिन ग्रंथेशु प्रतिपाजिता वर्तते के न विधिन अस्य साधनम करतव्यम उदय मानस्य के के विधाय विभिन ग्रंथेशु प्रतिपाजिता हसंती तेशाम समेशाम अपि अध्यानेन भविश्यती एवम एव प्रकारेन गनित जोतिशे उदय मान अस्य प्रयोजने पी छात्राह प्रविणाह भविश्यती अर्थात गनित जोतिशे उदय मान अस्य प्रयोजने पी छात्राह प्रविणाह भविश्यती अर्थात गनित जोतिशे उदय मान अस्य प्र प्रक्रिया प्रयोगेन कथम उदयमान साधनम कर्तव्यम तत्र किम क्लिष्टता तत्र वर्तते किम च सौविध्यम तत्र वर्तते इत्येवं प्रकारेन तस्य विधेह सम्यक्तया संपूर्णम पिज्ञानम अस्य पाठस्य अध्यानेन अस्य पाठस्य श्रवनेन दर्शनेन चा चात्र व्याह सम्यक्तया भविष्यती तत्र सर्वप्रतमम उदयमान नाम किम भवती उदयमानम वस्तुतह उदयमानम उदयस्यमानम एव उदयमानम भवती तत्र केशाम कस्यवा उदयमानम वस्तुतह राशी नाम उदयमानम एव भवती राशी उदयमानम तथा उदयमानम अपी द्विधं भवती लंको उदयमान लंकोदय मानम नाम निरक्षोदय मानम अर्थात राशी नाम निरक्षोदय मानम एव भवती तेशाम लंकोदय मानम तथाच सोदय मानम नाम स्वदेशा भिप्राइकं स्वदेशी यक्षितिजा भिप्राइकं वा यन मानम भवती राशी नाम उदयस्य तदेव सोदय मानम ओप्रकारेने लंकोधय मानास्या परणाम निरक्षोधय मानाम अपिवर्तते तताचा मेशादी राषिय नाम उदया माना नी राषिय उदया माना नी इतैक पद बाच्या नी भवनती तत्रक्रान्ति वृत्य राशया दिंविभागेन सर्मए पिराशयह तुल्यप्रमाण आयेría व संति परण्तू, लंका औक्षिति जे तिरश्ची नत्वात् क्रांति वृत्तस्य मेशा दजैयह विभाग आया यावता मानेन लंका क्षितिजे समुद गच्छन्ती तानी तेशाम राशी नाम उदय मानानी भवंती अर्थात लंका देशीयक शितिजम्त भवती नाडि वृत्तात्मकं तथाच राशयह भवंती क्रांती वृत्ते नाडि वृत्तो परी क्रांती वृत्तस्य तिरश्ची नत्वात तत्र प्रिष्ठ केंद्रे भिन्ने भिन्ने वर्तेते यतो ही ध्रुवस्थाना नवत्यन शेन रचना जायते नाडि वृत्तस्य तथाच कदंब स्थाना नवत्यन शेन निर्मितम भवती क्रांति वृत्तम अतह तत्र प्रष्ठस्थान अभेदात नाडि वृत्तो परी क्रांति वृत्तम तिरश्चीनम तिर्यक स्थितम भवती अतह लंकाक्षिति जे यदा क्रांती वृत्ति याहा राशया समुध्गछ्छंती तत्र तेशाम माने परिवर्टनमायाती तथाच तत्र भिन्न भिन्न मानानी उदय मानानी भवंती राशी नाम एतानी अपी लंका देश स्वदेशयोह विभागेन द्विविधानी अर्थात एतानी राश्युदय मानानी अपी लंका देशियानी भवंती तथा चा स्वदेशियानी भवंती इती द्विविधानी भवंती अर्थात लंकाक्षितिजे लंकुदय मानानी स्वक्षितिजे चा स्वोदय मानानी इती तु नामना परिभाशया वा इस्पष्टमेव बर्दते लंकादेशिया भिप्रायकानी मानानी तु लंकाुदय मानानी तथा चा स्वक्षितिजा भिप्रायकानी मानानी स्वोदय मा नाडिक्राम्ति वृत्तयोहो परस्परम् तिरश्ची नत्वात राश्यादि विभागेन राशी नाम तुल्यत्वे सते पी नाडि वृत्तियम् मानम भिन्नम भिन्नम भवती। लंका देशी यक्षिति जे एतन नाडि वृत्तम् पूर्वा परानु रूपम् ग्रहरक्षादी नाम राश्यादि परिमान परिचायकं क्रांति वृत्तम् चतत्र याम्युत्तरम अर्था तिरश्ची नत्वेन उदेती। अर्थात नाडि वृत्तो परी क्रांति वृत्तस्य तिरश्ची नत्वात यदा क्रांति वृत्ति या मेश राशेह संपूर्णो दय हजायते। तदा तदा भी प्रायेन नाडि वृत्ते तु अष्टा विम्षति भागाह किंचि न्यूनाएव उद्गच्छन्ति अत्र सैधांतिक द्रिष्ट्या क्रांति वृत्ते राश्याद्य अंत बिंदु द्वयो परिगतयोहो ध्रुवप्रोत वृत्तयोहो अंतरे नाडि निरक्षोदय मानम भवती अर्थात क्रांति वृत्ते राशय हसंति तत्र राश्यारं भे राश्या वसाने च तत्र धुवप्रोत वृत्तम अस्माभे कर्तव्यम यहां मेशादि विंदु यथा उदाहरण माध्यमेन यदि मेश राशिह वर्तते तरही मेशादव एकम अनयोहो द्वयोहो धुरुवप्रोत वृत्तयोहो नाडी वृत्ते यद अंतरम अस्माभे हिलभ्यते तदेव मानम तदेव अन्शात्मकं मानम चापात्मकंवा मानम तस्य राशे हे निरक्षोदय मानम भवती इति क्षेत्र वा लोकने नас पश्टमे व वर्तते अथ उदयमान साधनार्थम उन्मंडल आहो रात्र संपाता त्री नीक्षेत्राणी उत्पद्यंते तत्र उन्मंडल वृत्तस्य अहो रात्र वृत्तस्य च संपाता त्री नीक्षेत्राणी गूले उत्पद्यंते तानी यथा लंकादेशी यक्षिति जे मेशांत क्रांतिज्या भवती भुजह, क्रांति बृत्ती यकंडे मेशांत भुजज्या भवती करणह, तथाच अनयोहो भुजकरणयोहो वर्गांतर मूलात मेशांत आहोरात्र भृत्ते कोटही इती प्रथमं भवती क्षेत्रम एव प्रकारेन व्रशान्त घ्रांतिया भुज भा क्शेट्र्या चार्थिजिए मुदू सेला करनक हो शो शुक करा देलीग, क्याद पर जनका पिंद आलो शुना बाह jest to think. र मतिण हो शुक्ति ड़ नाया노्पिस परने शुक्ति he can परफरोय प्रशखती जापिये त्रिकोण मितव। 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 अर्थादस्य अन्वैह वर्ततेयत गजभानी गोंक दस्राहा, त्रिपक्षदह नाहा एते क्रमस्थाह, मेशादी नाम, त्रयाणाम, राशी नाम, विघटिकाह, लंकोदयाह सिह। एते एव करकादी त्रयाणाम, लंकोदयाह सिह। इमें क्रम गात नाम क्रमस्थाई ही जरदलै ही हीनान विताहा मेशाधितह उत्क्रमतह घततहा अर्था तुलातह लंकोखुदयाहा सिहुः अर्थत व्याख्या रूपेण वयं वक्तुम् शक्नुम्हायत गजभानी तत्र गजभानी त्यस्यताथपर्य वर्तते यत अश्ट सब्तत्युत्तर द्विशतं तथाच गुंक दस्राहा नाम नवनवत्युत्तर शतत्वयम त्रिपक्ष दहनाहा अर्थाब त्रयोविम्षत्युत्तर शतत्रयम भिघटिकाहा नाम पलात्मकंग भिघटिकात्मकंग मानमिदम वर्तते क्रम गोत क्रमस्थाहा अर्थात क्रमरूपेन उतक्रमस्थाउस चा, उतक्रमरूपेन चा लगोधयाहा इमे लंको दया हा, क्रम गोत क्रमस्थाई ही, पुनह क्रम विलोमस्थिताई ही, चर दलै ही नाम, चर खंड कैई ही, ही नान विताहा, अर्थात रहिताहा, सहिताश्चकार्याहा, योजिताश्चकार्याहा, तदा मेशा दिताहा, मेशा दी नाम, शन नाम पिराशी नाम, उत्क प्रमत हा अर्थात् पुन्ह विलोमतह घाटताह नाम तुलादीनाम शड राशी नाम स्वदेशियोदयाहा सिह। लंकोदयाहा विखटिकाहा पलात्मकाहा सिह। तत्र बुर्शास्य मानम भवती गजभाने अश्टसपत्य उत्र व्रश तात्मकं मानम भवती मेशस्य भवती इते गोंक दस्राहा इती एकोन त्रिंशत मितम त तताला sau जानर्षत जाणे त्रिपक्षदः ऺवती अतर ओनर्षेमा म हमेले उतु अर्थात क्रमस्थास्त्रयह नाम क्रमस्थाई ही त्रिभी ही चरखंड कई ही ही नाहा उत्क्रमस्थास्त्रय अर्थात उत्क्रमस्थाई ही त्रिभी ही चरखंड कई ही युक्ताह कार्ज्याह तदा मेशादी नाम शड राशी नाम उदयाह सिहुं इमे उत्क्रमतह घटतह नाम तुला तुला तह एतेशाम राशी नाम उदयाह सिहुं तथा कृते एवं प्रकारेन स्वोदय मानानी उपलभ्यंते। तुला तह एतेशाम मानानी सोदय मानानी यानी संती 12 राशी नाम तानी दन्य मया उपस्थाप्यंते। एतेशाम एव त्रयानाम मानानाम पुनह उत्क्रम रूपेन स्थापनेन करकादी त्रयानाम राशी नाम तुलादी त्रयानाम च राशी नाम पुनह उत्क्रमेन मानानी लभ्यंते यथा। करकस्य मानं भवती विचत्वारिम्षत उत्तर त्रिशतात्मकं इदमेव धनोह मानं सिंहस्य मानं भवती पंच चत्वारिम्षत उत्तर त्रिशतात्मकं इदमेव व्रिश्चिकस्य मानं कन्यायाष्य मानं भवती त्रिपंचाशत उत्तर पंच त्रिम्षत उत्तर त्रिशत आत्मकम इदमेव तुलाया हमानम पिभवती स्वदेशिय एतानि मानानितू काशी इस्थानिस्य काशी देशस्यच संती। आत्मकम इदमेव तुलाया हमानम पिभवती इस्थानितू काशी देशस्यच संती। आत्मकम इदमेव तुलाया हमानम पिभवती इस्थानितू काशी देशस्यच संती। आत्मकम इदमेव तुलाया हमानम पिभवती इस्थानितू काशी देशस्यच संती। आत्मकम इदमेव तुलाया हमानम पिभवती इस्थानितू काशी देशस्यच संती। आत्मकम इदमेव तुलाया हमानम पिभवती इस्थानितू काशी देशस्यच संती। इत्यत दर्थम तत्र मेश मीन योह कृते लंको दयाहसंती तत्र लंको दयासू चरखंडानि अस्माभी विरहितानि करतव्यानि। तरही अनेकर प्रकारेन काशी देशिय्य उदाय मानम भवती मेशस्यच एकविम शत्य उत्तर द्विशतात्मकम इदमेव मानम मीनस्यापि वर्थते। एवमेव प्रकारेन व्रिशमिथुनयोह मानात शट्चत्वारिम्षत निरक्षदेशिय मानात शट्चत्वारिम्षत विशोधनेन लब्धेह भवती त्रिपंचाशद उत्तरत विशतात्मकम इदमेव मानम व्रिशकुंभयोह स्वादेशिय उदय मानम भवती तथाच मिथ मिथुन मकरयोहु क्रते यन मानम निरक्षदेशियं भवती तस्मात मानात एकोन विम्षतिही इती मान विशोधनेन लभ्तिही भवती चतर उत्तर त्रिशतात्मकं। योजनेन स्वदेशिय मानं लभ्यते अतह करकधन्वोह मानार्थं तत्र निरक्षदेशिय मानेशू स्वदेशिय चर्खन्दानी योज इत्वा तत्र लब्धी भवती द्विचत्वारिम्शत उत्तर तृष्टात्मकम। इति करकधन वोह मानम तदन अंतरम च सिंह व्रिष्टक योहु कृते निरक्षदेशिय माने स्वदेशिय चरखन्दानाम योजनेनम तत्र योजनम कर्तव्यमसमा भी तदा शचत्चत्वारिम्षत इती चर्खंड मान योजनेन लब्धिह भवती पंच चत्वारिम्षत उत्तर त्रिशतात्मकं तथाच कन्या तुलयोहु कृतेच अश्ट सप्त तिह द्विशत उत्तर मानमिजम्भवती निरक्षदेशियं तत्र सप्त पंचाशत इती मान योजनेन लब्धिह भवती पंच त्रिम्षत उत्तर त्रिशतात्मकं एवं प्रकारेण ग्रह लागवानु सारेण ग्रह राशी नाम तत्र निरक्षोदयमानम् सोदयमानम्च अत्र पठितं अस्माभिह ग्यातं प्रकारांतरी निदानिम् इति श्लूक माध्यवेन उपस्थाप्यते, त्रिभध्यु करनार्ध गुणाह, स्वाहो रत्रार्ध भाजिताह, क्रमाद एक द्वी त्रिभध्या स्तच्चापानी प्रुथक-प्रुथक, स्वाधो धह परिशोध्याथ मेशाल लंको दयासवः, अर्थात एक द्वी त्र राशिज्याचा प्रुथक-प्रुथक, त्रिराशित युज्याव व्रत्तिय व्यासार्धिन संगुण्या, क्रमेण एव स्वास्व युज्ययाचे भाज्यते, तरहिय लभ्यते, ते शाम चापानी एकम अन्यतह क्रमेण परिशोध्य मेशादी नाम लंको दयासवः अत्र प्रथम चापतुल्यम भवति मेशस्यमानम, अत्र प्रथम चापोनित द्वितिय चापतुल्यम भवति व्रशस्यमानम, द्वितिय चापोनित तृतिय चापतुल्यम जभवति मिथुनस्या उदयमानम इति सिध्धमेव वर्तते गोले विदांकृते, अत्र क्षेत् अंध्यमेनय स्य उपत्तिही असमाभही द्रिशितिे क्षेट्रे इसमीन यत मेशन मेश चापानशाह कारachment रूपेन रूपेन रस्थता है, मेश मेशlies नाज़ न स्यरूपेन रूपे रूपेन रूप dal रूप रूपा स्थता है तथा चा सम्ना इति नाडि वृत्य कोट ही भवती। तथा चा सम्ना इति नाडि वृत्य कोट ही भवती। तथा चा भाजितातर ही लब्धी ही भवती मेशो दयासवह मेशो दयासुज्या तथा तेशाम्च एवं प्रकारेन तेभी ही मेशो दयासवह लभ्यंते। एवं एव प्रकारेन सम् ब्री इति द्विराशि चापान शाह करणह ब्री डी इति व्रशान्त क्रांतियन शाह भुजह सम् डी इति संपातात विशुवांत ध्रुव प्रोता वथी नाडि वृत्य भवती कोट ही। तथा च ध्रु ब्री इति व्रशान्त द्युज्या चापान शाह करणह ध्रु मी इति परमालप द्युज्या चापान शाह कोट ही। ब्री मी इतिक्रांते वृत्ये भुजह इत्यनयोहो ग्रुफ रपि चाप जात्ययोहो ख्षेत्रयोहो साजात्यात पुनहा अस्मा भी अनुपात अत्र क्रियते यदि द्रूब्री इति तुल्ये व्रशान्त जुज्या करने ध्रूमे तुल्ये परमाल पर जुज्या कोटी ही अस्मा भी लभ्यते तदा संब्री तुल्य विराशिचाप जया करने के मित्य अनुपाते नजातम संदी तुल्यम नाड ब्रते विराश्यु दयासु चापम अर्था विराश्यु दयासवह असमा भी लभ्यनते अर्थात जा ध्रूमी गुनित जा संब्री तथा च व्रशांत द्युजया भाजते तरही संडी जा इति लभ्यते तथा चेतन मानम एव भवंती विराश्योदया सवह अता एव यदा संदी तुल्या विराश्योदया सुभ्यह संदा तुल्या प्रथमराश्योदया सवह विशोध्यंते तरही ना दी तुल्या विशोदया सवह जिध्यंती एवं प्रकारेन मेशोदया सूनाम विशोधनेन व्रिशोदया सवह लभ्यंते। परमालप द्युज्या एव कोटी ही लभ्यते तदा सम्मी तुल्या तुल्या करने किम। परमालप द्युज्या एव भाजिता तरही एवं प्रकारेन अनेन त्रैराशे कानुपातेन लभ्धी ही तुल्या एव भ्यते। अस्याहा चापम्च त्रिराश्यो दया सवह भवंती अत्र यदा सम् व्रितुल्या त्रिराश्यो दया सुभ्या सम् डी तुल्या विराश्यो दया सवह व्योज्यंते तदा दीम व्रितुल्या तुल्या मिथुनो दया सवह सिध्यंती। मेशो दया सवानाम तथाच एवम एव प्रकारेण विशो दयासुनाम तु ज्ञानमस्माभी पूर्वम एवक्रतम एदानिम मिथुनो दयासुनाम ज्ञानमपी एवम प्रकारेण विराश्यो दयासुनाम विशो धनेन जायंते। एवं प्रकारेण अनया एव रित्या निरक्षदेशे मेशादी नाम उदयानी खागाष्ट यो अर्थ गोगई काहा शरत्रयंक हिमान्षवह इति सूर्य सिध्धां तोक्त्या रित्या क्रमशह तत्र सप्तत्य उत्तर शोडश शत मितात्मकं तथाच व्रिशस्या पंचोन अ करकस्या पुनहा पंचोन अश्टादश शतात्मकं सिंहस्या सप्तत्य उत्तर शोडश शतात्मकं तथाच पुनहा कन्याया तदेव मानं सप्तत्य उत्तर शोडश शतात्मकं तुलायाश्या पंचोन अश्टादश शतात्मकं व्रिश्चिकस्या पंचत्रिम्षद उत्तर प्रजंसरो आफ आफ मुझा कर दो अतह शडभक्तानिय ज़दानि असुनी पलात्मकानि भवन्ती असवह निरक्ष देशानाम धुर्वयोह मध्यकतत्वात धुर्वस्थाना नवत्यन्षेन वेतम वृत्तम नाडि वृत्तम निरक्ष क्षितिज धरातलो परी लंबरूपं भवती परंतु तदितर देशेशु अक्षान्ष उत्पत्ति ही वशात विशुव वृत्त सहित अहोरात्र वृत्तानि तिर्यक भवन्ती येन निरक्ष क्षितिजा पेक्षया स्वाभीष्ट क्षितिजे मेशादी नाम धयमानानी लंका स्वदेशयोह मध्यकत उर्ध्वाधर अंतरेन नाम चरखंडाखेन अ निरक्ष क्षितिजे स्वाक्षितिजे चे लगती तत्र क्षितिजोन मंडलयो हो मेशादव कतत्वात् परन्तु सौम्यक्षान्ष स्थ जनानाम देशानांकरते उन मंडलात अधाह क्षितिजस्य इस्थितत्वात मेशांत बिंदुहु प्रथमं स्वाक्षितिजे उदेत तदनंतरम चा निरक्षक्शितिजे उदेथिवा लगती तेना मेश राशिजन्य चरक्षणंडोनम मेश निरक्षोधय मानं एव स्वादेशे मेशोधय प्रमानं भवती एवम एव प्रकारेण व्रिशांत ह राशिद्वय चरखन्ठ योक तुल्येन पूर्वम लगती तेन ध्विराशिचरखन्दोनं निरक्षोधय प्रमानम स्वीय क्षितिजे व्रिशोधय माननं भवती अत्र दुराषी जन्य चरखण्डंदम प्रथमराषी चरखण्डंदम आनेन यदे विशोध्यते तादा केवलं दुती चरार्धम एव अवशिष्यते येन केवलं दुती चरार्धोनं व्रिशनिरक्षो स्वादेशे उदय प्रमाणं इदमे वास्ना कम अभिष्टम अभिभवती एवमेव प्रकारेन मिथुनांतह स्वाक्षिति जे त्रिराशी चरक्षंड योक तुल्यकालेन पूर्वमेव लगती येन त्रिराशी चरक्षंडोनं मिथुन निरक्षोदयं मिथुनराशे हे प्रमाणं स्वदेशे भवती करकाद इशुच रिशुराशिशु चरक्षंडानाम अपची यत्वात संशोधनं कृतेपी धनत्वमेव भवती यतोही मेशादेहे करकांतह निरक्ष चतुर्थराशे प्रमाण योगेन उनमंडले लगती स्वाक्षिति जेतु द्विराश जन्य चरक्षंड योग तुल्यकालेन पूर्वमेव लगती येन द्विराश चरक्षंड योगात ख्षय कतह त्रिराश चरक्षंड योगह यदा विशोध्यते तदा संशोध्यमानम रिणम धनत्वम प्राप्नोती इत्यादिना धनकतह भवती येन करकराशे हे निरक्ष प्रकारेन अस्माभी एवाम पे वक्तुम शक्यते यत करकादिराशे त्रये चरकंडानाम अपची यत्वात रिनकृतेपी धनमेव बहते येन करकादिर त्रिशु राशेशु उत्क्रमेन चरारधानी क्रमशह योज्यन्ते तदाते स्वदेशियोदयाह जायन्ते त्रिज्या वृत्ययोहो संपात स्थानात उभय दिशी समानम एव उपचयत्पम अतह कन्यांतात विलुमं मेशाद्यावधि ही राशिमान तुल्यानी तुलादेह अनुलोमं मीनांतावधि राश्युदै मानानी भवंतीती उत्क्रमेन तत्र तुलादीनाम शन्नाम राशीन माना नियस्मा भी ज्यायंते। जितानाम मूलानि तासाम त्रिगुणा हतानि स्वस्वध्यु मौर्व्या विभजेत्पलानाम चापान्य धोधः परिशोधितानि क्रमोत क्रमस्थानि निरक्षदेशे मेशाधिकाना मुदया सवहस्य हो। यदा नाडि वृत्ते राशय हस्य हो तदा नाडि उन्मंडल वृत्तयो हो तिरश्ची नत्वात सरवेशाम अपि राशी नाम उदय मानानि निरक्षा स्वात्मकानि भविश्यंती। परम्चराशय क्रांति वृत्ते भवंति न तुनाडि वृत्ते अतह निरक्षदेशे श्वपी मेशाधि नाम भिन्नो दयाह भवंती। इदमेव कारणम वर्तते तत्रभिन्नत्वस्य प्रसंगेश्मिन क्रांति वृत्तस्य योही त्रिंशद अन्शात्मकाह विभागह प्रवह गत्यानुरोधेन निरक्षदेशी यक्षिति जे तिरश्ची नत्यास्थितह भवती स अल्पेन स्वात्मके नकालेनु देती। भागाष्य बहुकालेन संबध्धाह भवंती ती क्षेत्रावलोकरेन सम्यक्तया ज्यायते अतह मेशादीनाम निरक्षोदयाह भिन्नाह भिन्नाह भवंती। एवं प्रकारेन प्रसंगेश्मिन शिरोमनों भासकरेन कथितम अपिवर्ततेयत। योही प्रदेशो पममंड लस्य तिर्यक स्थितोयात्य उदयम तथास्तम सोल्पेन कालेन या उर्ध्व संस्थो अल्पेन सोस्माद उदयान तुल्याह एवं प्रकारेन अत्र निरक्षोदयासूनाम स्वोदयासूनाम च ज्यानम कथम कर्तव्यम काच उपादेता वर्तते कश्च विधीह वर्तते किम्च वैशिष्ट्यमस्ति इत्येटेशाम समेशामपी पक्षाणाम सम्यक्तया ज्ञानमसमा भी कृतम अच सारांश रूपेण वक्तुम् शक्नुमहयत लंकाक्षितिजे लंकोदय मानानी स्वक्षितिजे चा सोदय मानानी भवंती क्रांति वृत्ते राश्याद्यंत बिंदु द्वयो परिकतयोह। ध्रुवप्रोत वृत्तयोह। अंतरे नाडी वृत्ते यद्चापात्मक मानम लभ्यते तदेव मानम तस्य राशेहे निरक्षव दय मानम भवती। लंकोदया विगटिकाह पलात्मकाह सिह। तत्रमेशस्य गजभानी वृषस्य गोंकदस्राहा विथुनस्य जात्रिपक्षदहनाह इतिक्रमस्थाह उत्क्रमस्थाह चविपरिताह कीटादित्रयानाम उदयाह भवन्ती। निरक्षदेशानाम ध्रुवयोह मध्यकतत्वात द्रुवस्थाना नवत्यंशेन वहितम नाडे वृत्तम निरक्षक्षितिज धरातलो परी लंबरूपंभवती। परंतु तदितर देशेशु अक्षान्षवशात साक्षत्वात विश्ववृत्त सहित अहोरात्र वृत्ताने तेर्यक भवन्ती। येन निरक्षक्षितिज अप्यक्षया स्वाभिष्टक्षितिजे मेशादी नाम उदय मानानी लंका स्वदेशयोह मध्य गतोर ध्वाधर अंतरेन चरक खंडाखेन अंतरेतानी भवन्ती। तथा च्च दिवरात्र वृत्ते नाम अहोरात्र वृत्ते चरक खंडागालः भवती एवं प्रस्य अध्यएनेन सम्यक्टया Boginyam समेशाम अभिपक्षानम ज्या नमस्वाभी कृतम जातम चा इत्यव मुक्तवईव विरमामी धन्यवाद हा